Jabalpur के आलीशान फ्लैट में हाईटेक तरीके से चलने वाले सेक्स रैकेट का भंडाफोड़ हुआ है। इसमें पुलिस ने मौके से चार युवतियों और पांच युवकों को पकड़ा है। युवतियां उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल से आई थी। सभी के खिलाफ देह व्यापार के तहत प्रकरण कायम किया गया है। ग्राहकों की बुकिंग करने वाले दलाल कार्रवाई की खबर से अंडरग्राउंड हो गए।
फिजिक्योर न्यूरो रिहाब हॉस्पिटल, आधुनिक मशीनों से युक्त फिजियोथेरेपी। पता है पारस विद्या विहार स्कूल के सामने, तिली रोड, सागर।
उनकी तलाश की जा रही है। बताया जा रहा है कि बड़ा नेटवर्क खड़ा कर देह व्यापार का कारोबार चलाया जा रहा था। इसमें बाकायदा वॉटसअप ग्रुप बनाया गया था। इसमें वॉटसअप कॉलिंग के जरिए ही मुंह दिखाई होती थी। इसके बाद सौदा पक्का होने पर युवतियों की सप्लाई होती थी। युवतियां शहर में लंबे समय नहीं रहती थी। दलालों के सौदा फिक्स होने के बाद देह बेचने वाली युवतियों को बुलाया जाता था। लड़कियां ट्रेन के एसी कोच, एसी बस और कारों से आती थी। वी I P ग्राहक फंसने पर फ्लाइट से भी तत्काल कॉल गर्ल की व्यवस्था होती थी। इसका रेट अलग से तय होता था। यहाँ उनके रहने के लिए लग्जरी होटलों की व्यवस्था रहती थी। पुलिस ने बुधवार की देर रात को ग्वारी घाट थाना के आस्था परिसर अपार्टमेंट में मुखबिर की सूचना पर दबिश डाल दी। इसमें पांच लड़के और चार लड़कियां संदिग्ध हालत में पाए गए। सभी को पकड़कर थाने लाया गया। इसके बाद सेक्स रैकेट के राज उजागर हुए। ज्यादातर कॉल गर्ल का रेट एक हजार से पांच हजार रुपए तक में होता था। देह व्यापार में आशु उर्फ आशुतोष नाथ, निखिल, साहिल और इम्तियाज के नाम सामने आ रहे हैं। अभी ये सब पुलिस गिरफ्त से बाहर है। पुलिस ने अभी तक नीलेश तिवारी, विशाल कुमार, ऋतिक जाट, राजा यादव और कार्तिकेय मिश्रा को गिरफ्तार किया है। पुलिस से बचने के लिए स्पा सेंटर में सप्लाई होती थी। ग्वारी घाट के आस्था अपार्टमेंट में मीटिंग होती, फिर यहीं से कार से लड़कियां अलग अलग ठिकानों पर भेजी जाती थी। देह व्यापार का सरगना नीलेश तिवारी है। उसने शहर के आस्था अपार्टमेंट में बारह हजार रुपये महीने पर फ्लैट किराए पर ले रखा था। इस पूरे रैकेट में जबलपुर के अलावा कई जिलों के लोग शामिल बताए जाते हैं। कॉल गर्ल की बुकिंग के लिए गैंग ने बाकायदा वॉटसअप ग्रुप बना रखा है। इस ग्रुप में जबलपुर के अलावा आसपास के जिले ही नहीं बल्कि अन्य राज्यों की लड़कियां और लड़के भी जुड़े हुए हैं। एक ग्रुप के एडमिन कई लोग हैं। पुलिस से बचने के लिए ग्रुप के लोग नॉर्मल कॉल हमेशा वॉटसअप कॉल पर ही बात किया करते थे। पुलिस को ग्रुप में दलालों और लड़कियों के बीच बातचीत के सबूत मिले हैं। करण उर्फ नीलेश तिवारी ने पूछताछ में बताया कि पाँच सौ से एक हजार रुपए तक ये लड़कियों को देते थे, बाकी खुद रख लेते थे। आरोपियों के कब्जे से मोबाइल, नकदी और आपत्तिजनक सामग्री जब्त की गई है।
आ, कुछ समय से पुलिस अधीक्षक जबलपुर श्री आदित्य प्रताप सिंह को ये मैसेज आ रहे थे या शिकायतें प्राप्त हो रही थी कि जबलपुर शहर में कुछ देह व्यापार से संबंधित कुछ ब्रोकर बड़े एक्टिव हैं जो यहाँ पर स्पा सेंटरों में देह व्यापार का काम कराते हैं।
उस सूचना के लिए निर्देशित किया गया था एस पी सर ने कि आप लोग इस पर काम करिए। तो इस पर एक इंट कल हमको प्राप्त हुई थी हमारे चौकी प्रभारी रामपुर को कि कुछ ब्रोकर्स जो हैं एक मीटिंग करने वाले हैं और कुछ लड़कियों को देह व्यापार में किसी को सुपुर्द करने वाले हैं देह व्यापार हेतु। इस सूचना पर जब उन्होंने वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा करी तो एक टीम बना करके ग्वारीघाट, महिला थाना और रामपुर चौकी प्रभारी, इन तीनों को मिला करके एक टीम बनाई गई एस पी सर के द्वारा और इनको इनकी सूचना के आधार पर इनको घेराबंदी करके एक फ्लैट में, जो आस्था परिसर ग्वारीघाट में एक फ्लैट है, उसमें इनको पकड़ा है, जिसमें पांच पुरुष और चार महिलाएं हैं जो कि देह व्यापार में लिप्त हैं। और ये जो है किसी भी जैसे भी कोई व्यक्ति होता है उसकी डिमांड के आधार पर लड़कियों की सप्लाई करते हैं। इसी में इनको पकड़ा और उसमें सीटा पीटा एक्ट की कार्रवाई की गई है। पीटा एक्ट तीन, पीटा एक्ट चार, पाँच, छः जो महिला थाने में कार्रवाई चल रही है। आज इनकी गिरफ्तारी हो गई है। आज इनको माननीय न्यायालय में पेश किया जाएगा।
Physicure neuro rehab hospital, आधुनिक मशीनों से युक्त फिजियोथेरेपी, हृदय, डायबिटीज, थायराइड, हड्डी व जोड़ रोग विशेषज्ञ, न्यूरो संबंधी रोग, मनोरोग विशेषज्ञ, स्त्री रोग विशेषज्ञ। आपके नगर में अनुभवी एवं प्रतिष्ठित विशेषज्ञों की टीम। पता है पारस विद्या विहार स्कूल के सामने, तिली रोड, सागर।